तो चलिए स्टार्ट करता हैं अब हम क्या सुप्जेट पढ़ने वाले कैसे पढ़ने वाले किया करने वाले कैसे करने वाले तो अगर हम जानते नहीं और यहां पर देख सकते हैं और यहां पर मेरा एक्सपीरियंस वगरा लिखा है और हमसे देख सकते हैं तो उसके लिए नहीं देख पाते हैं जिस में को करना चीए तो उसके लिए मैंने बहुत अची मैं खुद भी मोटिवेट करती है पढ़ने के लिए क्योंकि मैं अभी अभी यूपेसी एस्प्रेंट हूं और बहुत पढ़ना पढ़ता है तो यह चीज मैं अपने बच्चे को बताता है मैं बोलता हूं कि अगर इसको ब्रेन में मगब करके जाओगे लेकिन अगर तुमने इसको दिल में बसा लिया तो आपका जो जीवन है वह पढ़िया करके संकट हूं के जाए एक बार करना इसको फॉलो करने कोशिश करना यह जो सब्जेक्ट हम पढ़ेंगे यहां पर इसक दिल में बिटानी कोशिश करना जिस तरीके से आपी गर्फरंड या आपके बॉर्फरंड आपके ममी बापर दोस्त रहते हैं ब्रेन में मगब करने की जुरद नहीं है ठीक है ओके यह तो थी पहली चीज़ए दूर सी चीज़ए अब हम क्या करने वाले हैं कैसे करने वाले कि जर्नलु स्टडिव के अंदर जू हम सब्जक्ट परते हैं वो एक तो है puisque अःश किषर परिंग में ऩुर। कह सकते हैं एक हम पढ़ते हैं एकलत करने बिद्विए चलने वाली जो ढड़के वाली दीज हो औगर हैं इसको टो क्लासिफाइड है सब चार पान एक है इशेंट इस्टी फिर एक अज अजी पटी है मेडेवल इस्टी एक आजाती है modern history and एक आजाती है world history यह चार अलगर सब्जेट है ऐसी जोग्रफी के अलगलग concept खुछ के जैसे physical geography फिर आती है इंडियन जोग्रफी फिर आती है विश्व गुगल डेटिस वर्ड जोग्रफी फिर आती है एक को नॉमिक जियोग्राफी ठीक है जानक ना ऐसे सब्जेक्स हो गए फिर माइक्रो और मैक्रो एक्रोमिक्स यह अलग हुग है फिर करन्ट के अंदर भी सब अंत नहीं है लेकिन अब क्यों कि मुझे काफित हैं पड़ाते हुए एंड मैंने आज तक रैंक होल्डर्स को जो और रैंक में आते हैं वह भी प्रड्यूस किये हैं तो कहीने भी मुझे आइडिया हो जाता है कि कि इस तरीके से कहानी को कनेक्ट करके आपको जो है बताना इसी सीरीज को स्टार्व करने में जा रहा हुँ के अंदर ईसी से सेखला जो सब्जेक्साथ करूंगा पड़ाओं Ce करून प उपालेटिंग करूंग my और इनको किया करें आप इनको बार बार देखते रहे हैं इन सभी को पढ़ने के बद ना समझें मिनीमम से मिनीमम पूर टाइम रिडिंग मैंडेटरी है अगर इन सब्जेक्ट के ऊपर आपको थोड़ा वह कमांड चाहिए यूप एक्जाम दोगे तो नोड़ाउट जी एस उसका पहला प्यार होगा और जी एस के क्वेश्चन काफी सारे आपको एक्जाम में देखने को मि करते हैं और उनको समझाते हैं कि भाई यूज में तब में से पहले अभ्यास एक्टो पाउजर दूसर पॉइंट यह कि आपको प्रेक्टिस के साथ आपको यह भी पता होना चाहिए कि आपका जो एनिमी है वो कौन है और वो क्या है यूद में उतरने से पहले प्रेक्टिस इस मेंडेटरी यहां पर कोई हमारा जो यूद है वो है हमारी जर्मी इस मारी परपेशन उसके लिए जितना ज्यादा प्रेक्टिस करो उतना तो दूसरा हमको यह पता होना चीए कि हम लड़किस के साथ रहे हैं आखे बंद करके लड़ोगे तो में फूपी है आखे खोलके लड़ना है और क्या वीक पॉइंट है क्या अच्छा है क्या बुरा है क्या कितना ज्यादा है क्या कितना कम है वो सब चीज़ों उको फुरा ग्रान में रखके चलें यही दो चीज यही दो मूल मंतिर मैं आपको दे रहा हूं और वो क्या रहेगा वो सबसे पहले रहेगा प्राक्टेस जितनी जाबा करो उतनी कम खुद को बहुआन नहीं समझना दूसरा आपको अपना एनीमी अपना शत्रू पता होना चाहिए कि आप किस एक्जाम के लिए कर रहे हो आपको हुद के बारे में बी पता होना चाहिए कि आप कहां स्टैंट कर रहे हूँ हह हवा में औणने की जरुरत नहीं है किसी को प्रूफी करके दिखाने की वह जरुत नहीं है हमेशा काम आएंगे या बात करते हैं तो पॉलिटी के अंदर हम सिर्फ एक ही चीज पढ़ते हैं आप विंच्टा भार्क करते हैं अब घ्याष की बात है कि इतना सब्सक्राइब भाद पुरा की बैरा को और डू न बैटाङंगों गार्ण है कशे करना है क्या करना आपको बस मुझकर करना है कोछ उस बने को करने है कोश यह सब्सक्राइख और करना है वह प्छे तरीके से सब अबू हो जाएगा चलिए तो शुरू करते हैं बिना टाइम जिसके अब आपको थोड़ा सा समझना होगा हम जाएंगे तहां तक हम जाएंगे सबसे पहले अजादिका मैं इसको थोड़ा सा उपर की साथ लिख देता हूं ठीक पॉलिटिक के अंदरम क्या पढ़ने वाले वेटा पॉलिटिक के सबके साथ सब्सक्राइब करने वाले हैं को यह पता है कि हम लोगों को आजादी मिरी पंदरा अगस्ट उन्मेस सो संतालिस को हां बिल्कुल सही बात है हम लोग को इंडिपेंडेंस जो दिया गया वो दिया गया 15 ऑगस्ट 947 डाट इस आर इंडी यह हमारा अजादी का दिन लोगों को लगता है कि इस दिन हम अजाद है जोगी गलत नहीं है लेकिन क्योंकि अब हम पढ़ रहे हैं समझ रहे हैं चीजों को देख रहे हैं तो हमारे लिए यह कंप्लीट अजादी का दिन नहीं है अब है क्या बोल रहे हैं जी हां आप समझें मैंने बोला कि फिप्टीन तो फोकस्ट 947 डाट इस आर इंडिपेंडेंस यह जनता के लिए दुनिया के लिए है लेकिन हमारे लिए कंप्लीट इंडिपेंडेंस का डेंडेंस यह जो इसको सभी के लिए हमको जाना क्या क्या हुआ यह था 1939 onwards World War II starting जो कि 1945 सक्षल यह जो फेज रहा यह World War II का फेज रहा जिसमें बिंदेंड भी लड़ रहा थी और विटेंड के साथ काफि सारे और एलीट पावर्स थी और अगेंस्ट में और भी अच्छे लोग जैसे जैपनीज पोर्स बगरा होगे यह लोग आपस में स्टार्ट होनी कि वजह से और इंडियन का पार्टिसिपेशन ना मिलने की वजह से जो सिंडों के पास घ्थम होने स्टार्ट हिए और इस तेन के बाद जो प्रिटेन के अंदर पॉलिटीकल पावर झाहिए और इसी डूरेशन में हम लोगों ने इंडियन ने जो इसके अलावा कही न कहीं जैपनीज ने या जपान ने भी हम लोगों की क्या करी मदब करी मतलब आप अभी तक आपको यह सुझना आया कि मैंने वर्ड वर टू के टाइम क्रेम में दो तीन चीज़ें आपको बताई क्या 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 बताई कि इस पॉइंट पर बिटिश के जो पॉलिटिकल पावर थी बिटियन के अंदर गोचेंज हो रहे थी इस ही टाइम के अंदर इन्डिया इस ट्रगल हुआ गांदी जी द्वारा या और लुटे मोटे तरप आपको पतावने चाहिए कि ऐसा-ईसा कुछ कुछ हो रहा था कहानी आगे बढ़ेति हैं जब आगे बढ़ी तो होंगा सेकंड फेजी जब हम सेकंड फेज में गये तो जो आजादी है वह काफी ज़्यादा क्या है काफी ज़्यादा नजदीक है अगी प्रॉब्लम यह है कि आजाद तुम तब होंगे जब तुम्हारा खुद का कोई कौंस्टीटिउशन ही जब आप कम्क्लीटली अपने तरीके से अपने रूस के कॉर्डिंग अपने इसाब से काम करोगे अब हम तो गुलाम रहे हैं तो जब हम गुलाम रहे तो हमारा कुद्धा कॉंस्टिशन था ही है हमारा कुद्ध का लौ नहीं था तिल 47 जान सुनो तिल 1947 हम लोग के ओपर जूभी रूस रेकुलेशन लौ बनाए गए वो बिटेरिन ने बनाए या बिल्बुल साही बात है यहां तक भी कोई दिखत नहीं है अब कहानी दीरे-दीरे क्या हो रही है कहानी दीरे-दीरे चेंज k Kollege स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है इंडिया का स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है पीडिशन quiet mr लिगा और तुम्हारा इंडिया पार्टिसान के बिटिश जो पार्टिशन उसकी बाद चल रही होगी नेगोसिशिए चल रहे होंगे डिसकॉशन सो रही होगी डिबेट होगी ठीक है 1947 आते हैं खानी में और चिंज आएगा जैसी कि मैं आपके सुटा जब साइब एजन उन्होंने शर्geschान बनाया थे इन्होंने क्या बनाय था。 Boundary commission क्यों बनाया? boundary commission बनाया था ताकि India जो आप देखते हूँ इंडिया जो आप देखते हूँ उसका क्या करवाया जा सकेовор clear उसका partition करवाया जा सके एक बनेगा तुम्हारा Pakistan और एक बनेगा आपका East Pakistan आज़कि बेटका statement और ये दोनों काम जो करने वाले का यह क्या हुआ ये आपका वूआ और नाम इस लिए पकिस्तान के पॉडर को रैड क्लिफ लाइन से जाना जाता है ठीक है ठीक है नाइटीन फॉर्टिसिक्स में तुबादा हुआ अभी पोर सब्सक्राइब से खेचे फिस सेम टाइम पे पुछ टाइम के बाद या कुछ मैने के बाद अठारा जुलाई आता है आपका इंड़ियन इंडी पैंडेंज्ट एक्ट एक्ट को इस एक्ट में बोला कि बैया आप तब तक कंप्लीट इंडिपेंडन्स नहीं होंगे जब तक आप का खुद का Constitution नहीं होगा आप तब तक complete independent नहीं होंगे जब तक आपका खुद का नहीं बनता तब तक आप ग्योवर्मेंट ओप इंडिया एक 1935 पो ही अपना temporary कि अजादी के बाद यानि 15 अगस्त के बाद के बाद जो अज़ादी के बाद जो इंडिया का जो इंडिया का administrative पार्ट यह एक्जेक्टव पार्ट होने वाला है और साथ में legislative पार्ट मतलब लॉव बनाने वाला पार्ट होने वाला है वो दोनों काम करेगी और कॉंस्टिट्वेंट असेम्ली काम करेगी और कॉंस्टिट्वेंट असेम्ली विल एक्ट एज इंट्रीम गवर्मेंट कब तक जब तक आपका नहीं बन जाता तो फर दूसरा पॉइंट इन्होंने क्या बुला जिसने ए हमना मचा दिया वोह बोला की जो प्रिंस्लीस स्टेट्स है जो पृंसली स्टेट्स हैं फ्रिक जो अईसे राज्य हैं जो राजा सब करेंगिंध एभर्णों तो पिकम Хुई दिकत प्रिशानी आजी बात यह नहीं के सामधु कि आप चाहे इंडीपेंडेंट रहे लो मतरब खुदी अजाद रह लो आप चाहे इंडिया को जोग लो अपने साथ यह आप चाहे पाकिस्तान को जोग लो अपने साथ पॉल गया यह सारी बाते कहा लिख्या हुए ह के अंदर लुक्षी हो अब इस पूरी कहानी में कैच है कि कैच यह है कि सभी कॉंस्टी टोइन असेम्बली कहां से आ गई कि कॉंस्ट्रों इसम्बली तो बनी ही नहीं और इस तो काम किया है आजो अब हम चलते हैं कहां वापसर नाइटीनफर्टी सिक्स मैंने अभी तकी कहानी में आपको यह बताया कि वर्ड़ वार्ट फू स्टार्ट हुई नाइटीनफर्टीनफर्टी था कि कहानी चलता इंपक्त यह हुआ कि रिसूर्स कतम है इंडिया के स्ट्रगल जो उसका क्राम करने का तरीका चींज हुआ और इंडिया के अंदर आता है कैबिनेट मिशन प्लान इतना इंपॉर्टेंट क्यूर्टेंट मिशन प्लान इतना इंपॉर्टेंट क्यूं है इंपॉर्टेंट कैबिनेट मिशन प्लान इसलिए है क्योंकि इस इस दी जिसकी वजह से आपकी क्या काम आपके कंट्री के लिए को फ्रेम करना काम था इस तो बनाने के पीछ जो प्लाइन जो रिस्पॉनसेबल है डाटिस कैपनेट मिशन प्लाइन जो कि आये 1946 में अब यह क्या करता है क्या करता है कैपनेट मिशन प्लाइन का गठन करवाता है मतलब इसको बनाने में हेल्प करता है कैसे कैसे अब कोशन आता है कि जो बनी है वो बनी कैसे तो अंदर जो है आप समझो को मैं शौर्ट में लिखा सी डॉट के यहां पर लिख देता हुग कॉंस्टी ट्वेंट असेंबली को बनाने के लिए यह प्रस्ताव रखा गया कि यह जो होगी यह एलेक्टेट भी होगी मतलब इसके अंदर जो लोगों में और नॉमीनेटेट भी होगे मतलब जो कुछ लोग डैरेक्ट नमित भी के जा सकता है कोई दिकत प्रिशानी वाली बाद नहीं तो लगबग 389 सीटे जो है वोन रिदारियत करी गई थी जिनमें इलेक्शन और नॉमिनेशन वगरा का देखने को मेरा इन 389 सीट में से जो मेजॉरिटी थी ज्यान देंगे सभी साथी मेरे इन 389 सीट में से जो मेजॉरिटी थी वो गई इंडियन नेशनल कंग्रिस के पास विसलिन एक कि अधर पार्टी ती उन्होंने अपनी जगा है मस्वीं है अब लॉझीकली इंडियन इंडियन कंग्रिस क्यों काम करेएगी क्योंकि वह पहले सी प्यूब लेकिन इस पॉइंट पर आके मुस्लिम लीग को ऐसा लगता है यह मुहमद अली जिन्ना सबस्टास लगता है कि वह मतलब जो मुस्लिम कमिलिटी है उनका इंडिया में कुछ नहीं हो सकता क्लाश जो है कहीने कही स्टाट पोच चुके थे पहले से ही तो मैं अभी पूरी कारी डिसकस नहीं करूँगा बिगास जब मैं आपको पूरी कारी अच्छे तरीके से डिटेल में जाके समझाएं कि जो इसका नाम क्या होगा उसका नाम होगा आईज कि अब यहां पर बहुत स सबसे पहले कि यह जो आप इलेक्शन्स वागेरा देख रहे हूं यह होते हैं जुलाई अगस्त के महिने में 1946 इसका मतलब यहां पर अभी तक आप को इसन में आया कि 1946 में क्याप्रिशन प्लान के बाद जुलाई आगा सप्टमर के महिने में सब्सक्राइब करने वाली है को अब यह जो आपना प्रस्ताव भी रखेगी यह अपनी चीजे भी रखेगी कि अपने डिमांज भी रखेगी सब को तो कॉंस्टिटूइंट असेम्बली की फॉर्स्ट मिटिंग को और चीजों को धियान से देखे पर्स्ट मिटिंग और कॉंस्टिटूइंट असेमली होती है 9 अप डिसमबर 1946 को चीक है कॉंस्टिटूटन असेम्बली की जो पहली बैटक होती है वो तिया नाइन डिसमबर 1956 को जिसको मुस्लिम लीग जॉइन नहीं करती है तो कोशन तयार क्या आप सब्गिदानी सब्गा की पहली मिटिंग को मुस्लिम ने जॉइन क्या था आप इसी ही दिन डिसमबर को आई एन सी ने जो कि आई एन सी लीड करी है समविदानिक सभा को तो आइन सी ने समविदानिक सभा के प्रेशीडेंट को बनाया और उम प्रेशीडेंग का नाम का डॉक्टर सचीननन्दा सिना डॉक्टर सचीनन्दा सीना जो की पहले प्रेसिडेंट बने किसके आई एंसी ठीक है कॉन से हैं यह टेंपरेरी प्रेसिडेंट थे और काहाणी में ट्विस्ट आता है ठीक दो दिन बाद ठीक दो दिन बाद यानि की 11 दिसम्बर 1946 को इनकी जगन नए प्रेसिडेंट बना दी जाते हैं डॉक्टर रा जेंद्र परशाथ जो थे या मारे पर्मनेंट प्रेसिडेंट बन गए इसके एक क्वैस्ट्टिट लिसम्ट और नाइफ डिसम्बर को क्या होगा देन 11 दिसम्बर को क्या हुआ यह पूरी कानी connected है जब तक पहले जंग से नहीं समझोगे आगे का समझ में नहीं है रिकॉल करा वेका हुआ हमारी कानी शुरू होती है 1939-1945 वाला स्पेस जहां पर World War II चल रहा था और इसके पैग्राउंड में हमने अभी जो भी स्ट्रगल किया जिसके भी हेल्प ली उससे क्या हुआ में इंडिया में क्या बेजा गया उसके सब्सक्राइब बनाई जो बनी है उसके लिए सेकिंड नंबर में जो सीटे आई है उसके बलीक के पास है और थर्ड नंबर पर जो अधर पार्टी जो रड़ रहे हों है कहा जाता है कि जो इनके एलेक्शन से जो नॉमिनेशन होए है वह जुलाइअगस 1946 के महीदे में और इसको मुस्लिम लिगने जो इन नहीं किया तो तिक दो दिन बाद राजिंदर परसाद को पर्मनेंट प्रजिएंट बना दे गया मारे समयदानी सबाथ है ये 1946 की पूरी क अगर ये एक्ट ना आता तो हम अजाद ना आता है आप इची समझेरों अगर ये एक्ट आया हमारी अजादी लेकर रहा है लेकिन कुछ कंडिशन बिला है ये बोलता है कि 15 अग्रेश उन्यस्टारस का दिन होगा जिस दिन अंग्रेश हिंदूस्तान से चले जाएं लेकिन आप कंप्लीटली अजाद नहीं होगे कब तक जब तक आपका कुद का नहीं दूसरा पॉइंट जब तक आप अपना कॉंस्टिशन नहीं बनाते तब तक आप गवर्मेंट आप इंडिया की 1935 को अपना बेसिक कॉंस्टिटूशन बनाकर चलो और उसके काम करें तीसरा पॉइंडिया का जो एड्मिस्टेटिव वर्क और लेजिस्टेटिव वर अब अभी तक की कामी में शायद अपका सब हो रहा हुआ कि यार यह कैसा मास्टर है जो कि सिर्फ अपना पढ़ाता हूं मैं थोड़ा सा इन दा पॉर्म अफ स्टोरी बताता हूं तो आपके जिमाग में छब जाए क्योंकि अगर आपको पढ़ना ही है तो किताबों में भी कंटेंट अवलेबल है वहाँ पर जाके भी पढ़़ सकते हूं तो अगर किताबों में चीज़ अवलेबल है तो मेरा पढ़ाने के कोई मैं बहुत क्रिस्प शब्दों में डिटेल में कहानी की पॉर्म में चीज़ों को समझा देता हूं और एक बार नहीं एक ही बार में मतलब एक ही क्लास में मैं डो-तिन बार रिपीट कर देता हूं सब्सक्राइब आपके दिमांत्यों चीज़े च्प्ति स्टाइब अगे बढ़ते हैं अब क्रोंलोजी में हमने देखा अभी तक 9 दिसम्बर हो क्या रागता है कहानी आगे बढ़ी कहानी जब आगे बढ़ी तो 13 दिसम्बर 1946 को क्रोंलोजी चल रही है पिलकुल ध्यान सु एसेम्संब्ली के अंदर से एक व्यक्ति जो हैं वो उडते हैं जिनका नाम होता है पंड़ेथ जवालाल ने रूफ वो उड्ते हैं और वो सम्विधानिक सबहा को वी creatorो मैंने क्या बोला और वह संवीदानिक सभा को अबजेक्टिव रिजोलीशन देंगे जिसको हिंदी में उद्देश्य का प्रस्तावना कहा जाता आप समझू मैं क्या कहा हूं मैंने बोला कि 9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9 तो आईए इसको भी जानते हैं कि ये क्या है देखो अगर मैं आपको lemon language में समझना हो तो आप पहले इसको समझे ये एक kind of story की form में आपको बतारो जैसे माल लीजिए कि ये एक लड़का है और इसको जो है ले लगदा गूमने जाना है ये मैंने बना दिया ले लगदा रास्त लॉजिक क्या कहता है लॉजिक ये कहता है कि अगर इसको फ़ी डेस्टेशन में जाना है तो फ़र डैट इनीड मैप इसको रास्ता पता होना चाहिए इसको मैप होना चाहिए इसके पास या किससे पूछ-पूछ के जाएगा या जो experience order होगा जो पहले कभी ले जदा गया ह होगा बाइक से कार से उनसे पूछेगा कि रास्ता कैसा है जंगल कितने है खाने पिने की जगह है नहीं है क्या है वगड़ा वगड़ा इसका मतलब कि यह unknown person है इसके लिए destination नहीं है तो उस डेस्टेशन में जाने के लिए इस वही को मैप चाहिए अब आप ऐसा समझे कि य पहाड मैंने बनाया जिसको मैने ले का नाम लिया मतलब हम को नहीं पता कि कि निर्ट कैसे आएंगी हम स्कूर्ट को नहीं पता कि कνοशिचन कैसे ड़ जाते है तो उसके लिए हमको भी जरूरत पड़ेगी एक मैप की एक गाइडेंस की एक साथी की एक ब्लूपरिंट गी समझरेंगेंड की एक साथी की एक मैप की एक गाइडेंस की एक experience holder की experience person मतलब जो country हमसे पहले अजाद हो गई हो और हमारे से पहले उन्हों अपना सम्विदान बना लिए एक ऐसी कंट्र एट मेंज objective resolution क्या था objective resolution इंडिया के लिए a kind of map था इंडिया के लिए a kind of map था ताकि वो क्या बना पाए अपना सम्विदान बना पाए इंडिया के लिए टाकि हम लूग को पता चल पाया कि हमारे इड से में कैसे दिग उसके इंदर टोakteिशन दने वाले इंसान जो नंटा नम इंसान पंडीट जवालन ले में औहétais रिजुशन एक एज लूंग को प्नेटी में वाले इंसानों और जीन्य जिससे हमको पता चला कि हमारा जो कॉंसिशन होगा उसके अंदर चीजे जोगी हो किस तरिके से जाएंगी कहा जाएंगी क्या जाएंगी वगए अब यह समभीधार बनाने की बात पहले से चल रहे थी ऐसा निये कि समभीधार बनाने का जो आईडिया है उन्हें एक दम साया नहीं वह स्ट्री का हिस्सा है उसको फिर कभी बाद में अराम से में देखेंगे और मेरे चोटा सा साथी है वह जो है उसका नाम तो मुझे अभी तक आपको यह समझने मैंने आपको तक यह बताया कि objective resolution कब आया उसका काम क्या होगा और उमीद करता हूं कि अभी तक कहानी म अब अगर इतना सब कुछ आपको समझ में आ गया तो जीवन संकर्ट मुथ हो गया बदाओं कैसे कुछ है नीए इसके लावा कुछ है ही नीए हमने maximum चीजे एक कहानी के कौम में पढ़ भी लेयाउट देता हूं लेयाउट में हमने अभी दख देखा नाइंटिंग इसक्स में लेके गया नाइटिंग फट्टेसिक्स में भी हम 13 दिसम्बर तक पहुझ गये फिर हम पॉझ गये 1947 याद है का नी और 1947 में पथराज़ तक वाज़ गये क्या क्रोणवाजी बन गई क्या आपको एक सीक्वेंस में अरीजमेंट आ गया आगया ने सीक्वेंस अब इसी के बेसिस पे मैं आपको देता हूं कुर्शन और देखते हैं कि वह कौन-कौन विज्यारती कौन-कौन साथी वह कुर्शन को सॉल्व कर पाते हैं अगर आप उस कॉर्शन को सॉल्व करने में समर्थ रहे तो भाया जीवन जो है वह बढ़िया हुझ पूर्शन देता प्रोम लोजिकली अरिन्गी प्रोम लोजिकली का मतलब सिक्वेंट में लगा प्रें क्या होगा फिरिकांगा फिरिकांगा बाउंडरी कमिशन ठीक है ओप्शिन नमबर टू एंट्रोड़क्शन ओफ अब्जेक्टिव रिजोलिशन ओप्शिन नमबर ट्री ओप्शन नमबर ट्री में मैं आपको देना चाहूंँगा क्या में चाहले है को स्केट्वन्त असंब्ली लाश्य बुत नॉटिस्ट उप्शन नमबर फोल्ट ओशनमें पूरक्श इन इनीन इंड़ेशन इंडिपेंडनेंग्ड नहंको देना च्यूंगा इंडेयन एक को शिचलम तो फिर क्या होगा फिर उच्छिंग तो próxim अब option क्या-क्या हो सकते हैं option हो सकता है 1, 2, 3 या 4 option हो सकता है 4, 3, 2 या 1 हो सकता है या option हो सकता है आपका 3 ठीक है या फिर 1 या फिर 4 या फिर 2 या option आपका यह हो सकता है कि भाई माल मो 4 है आपको इन चारों में से एक करेक्ट आपको इनमें से क्या हो अगर आपको यह याद तो आप इन से करेक्ट आप्शन निकाल देए कैसे इसको इस पूर्श बांडरी कमशन बनाता है मौन बैटन याट मेंस तीन जून 1946 का यह समय रहा है इंट्रोडक्शन अब्जेक्ट रिजुशन में मतलब होता है तेरा दिसम्मर 1946 को स्टीट्वेंट असेम्ब्ली आपकी बनी 1946 में जून के महिने में या जुलाई के महिने इंडियन इंडिपेंडेंट्स आप आता है अठारा जुलाई 1947 को तो क्रोणोजी में सबसे पहले क्या है क्रोणोजी में सबसे पहले अब देखो इन टोनों में भी इफ्रेंट है आप इसको मालोग में या जून के टाइम पर आपका क्यार्मेंट बश्न करना है तो सबसे पहले अप्शन आएगा थ्री का मतलब यह रहा अच्छा थी के बाद वन है उसके बाद फूर अच्छा और फूर के बाद तू यहां पर थूरा ऑप्शन गडबड़ो गया यहां वह सकता है तो बटा आपके लिए जो आंसर आपको मिल यह लेकिन मेरा मकशत यह है कि आपको समझ में आया उसकी इंपॉर्टेंट्स समझ में आई की वो कोशन के इस तरिके से एक्जामिनर कर सकता है एंड़ाइज बलीव नहीं कर सकते हैं बहुत कड़वा है लेकिन सब्सक्राइब एक कोशन इसी का में बन जाए एक कोशन कोशन के टाइप से पर के लिए कोशन टाइपस एक पहला तो में आपको दिखाया अरेंच दूसर आपको देगा मैच तीस आपको देगा है विच्वन इस करेक्ट विच्वन इस रएक अशिकरा चौथ आपको देगा इनकरेक्ट यह चार पास्ट एक पुशन के टाइप अएंगे इस पर्तिकलर टापिक से निपे परेंच लिए कर दो करेक्ष ब्सक्राद्ट लिए अपको बताया इनको थोड़ा ज्यान से अराम से पढ़ना इनको थोड़ा ज्यान से अराम से करना है यह यही है जीवन में जो आपको गुमा देगा और पेपर के पॉइंट पूसे पॉलिटी इस एन इंपॉर्टें सब्जेक्ट अगर आप अंडे का प्रपड दे रहे हो ना तो यह मसूल है कि वह कुछ भी कर सकता है और जीएस के अंदर तो गल्कुल रिस्टी लेने का है बाबा हर एक चीज इंपॉर्टेंट है इसलिए युग पेपर में इतनी महनत करनी पड़ती है यह इतना टाइम लग जाता है पढ़ना बहुत कुछ है एक चीज तो रही है सो चीज़े है है लेकिन यह से इस वेस इस पेर बहुत कुछ है मैं अगर चाहूं तो मैं टुमको डिटेल सकता हूं एक एक दिंभी कि तीन जून के बाद 4 5 लेकिन तुम्हारे काम का ही नहीं जो तुछ तुम्हारे काम की नहीं हो उसमें जाना बेट पूपी है मेरे कॉडिंग एस अब बाद में कभी टाइम मिलेगा तुम बेशब जाएंगी क्यों कि आने वाले टाइम पर सेशन तो आने ही वाले अब तक हमने जो पड़ा इस पर रिवाइस कर लेते हैं और प्रणोजी के साथ हम एक बार किताब के पॉड़िंग भी देख लेते हैं कि भाई क्या क्या चीजिए कैसे कैसे कहां पर आगे जा रहे है डिमांड की बात करें तो भाई 1938 में जवाला नहीं को अंतर ब्याब आप इन्होंने पोला था है कि इंडिया मुस्ट भी कॉंसिशन इंडिया का खुद का फ्रेम होना चीह है विदाउट एनी और साइट इंटर्फरेंस और जो पॉंस्ट इसम्ली बनेगी वो अटल फ्रेंचाथी के वाटिंग बनेगी ठीक है अब 46 में कैफिन प्लान बेजा गया अब प्राजी में अगर रेगुलर तो समझो मैंने आपको क्या बता है माउंट बॉटन प्लान का दो दिखो द्यान के कहानी मुझे क्या कह रही है कहानी मुझे कह रही है कि कैपिर्ट मिशन प्लान जो आया बेटा यह आया था 1946 ठीक है इसने एक कॉंस्टिट्वेंट असेम्बली बनवाई जिसमें आई एन सी भी थी और मुस्लिम लीग भी थी इसका मतलब यह हुआ कि 1946 मतलब जब संविधानिक सबाब बनी तब तक पार्टिशन नहीं हुआ था क्या अगर मैं आपको यह बोलू कि कैपिर्ट मिशन प्लान ने दो कॉंस्टिट्वेंट इसम्बली बनाई थी यह स्टेटमन कहना सही होगा नहीं यह स्टेटमन गलाथ होगा क्योंकि लेकि पहले दिन यह तो 1947 में मौंट बैटन भाया थे तीन जून को जो आये थे इन्होंने बनाए था बाउंटरी कमिशन इन्होंने क्या बनाया था इन्हょन ने बनाया था । बाउंडरी कमीशन मनाने के बाद क्या हुआ इंडिया अलग हुआ और पाकिस्तान अलग हुई और पकिस्तान की अलग हुई यह कंसेप्ट आप ज्यान लगें अगें रिपिटिंग माइवर्ट बहुत सारी चीजें है और हर एक चीज इंपॉर्टेंट है प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं ज्यान से करो अराम से करो कोई ज़दी वाजी नहीं है कोई तुम् अब प्रशन आता है कॉंस्ट्रेंट के पास उनकी खुद की पावर क्या थी उनकी खुद की पावर की कि भाई आप चाहू तो आप इंडिपेंडेंट्रेल लो तो आप चाहो तो आप एडिया में तो जोग या चाहो तो प्रिस्टी स्टेट में क्या करा प्रिस्टी स्टेट ने मना कर देंगे हम तो इसमें पार्टिसिपेंट नहीं करने हैं इच अलोकेटेट सीट टू बिटिश पोवियंस के अंदर क्या हुआ यह तीन अलगले अब अधि इलेक्टिट और आधि नुमिनटेद पनी पासली एलेक्टेट अंदर नहीं थे गांदी का बनाने से कोई भी लेना देना नहीं था यह पॉइंट आप अपने दिमाग में बिठागते रखें बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है गांधी जी का कोई भी लेना देना यहां पर नहीं था अब कॉंस्ट्टर इसेंबली ने काम करना कैसे स्टाइट किया तो सबसे पहले जो सब्सक्राइब जो अब बाइंट अब सब्सक्राइब किया थी बिठार नौ दिसमेंट नाने इसकी तो मुस्टिम यह डिस्क्राइब कर चुका मुस्टिमी बॉर्ड जोटों आप्रॉट इसेंट उनके साहथ दो क्रेंट बनाये गए यह एच्छी मुकर जी और वीटि के वाइस प्रेशिदेंस दो बने तरह ठीक है एक से मुकर्टी और विटी किस्ट ना अब कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीजे जो कि सम्विधान की सावाने करी जैसे इंडिया ने रेक्टिपाइड किया कि नेशनल एंटम अडॉप्ट किया चौबी जनुरी सो पचास को पहला प्रेशिदेंट बनाया गया इंडिया का चौबी जनुरी सो पचास को इन ओल्ड़ को सम्विधान को बनने में लगे दो साल ग्यारा महीने अठारा दिन ठीक है पूरे कब से स्टार्ट होगा यह स्टार्ट होगा 9 दिसंबर 1946 से और यह पूरा समय तो जाए गए जाएगा आपका 26 और नवंबर 1949 तर आप काउंट कर लेना तो लगबग 2 साल 11 मिन अठा लगए इस ताइम सामने आया था वह आया था चैसी चीजें आपको थोड़ी बहुत याद होनी चीए यह इंपोर्टन फैप्स आपको याद हो और पेपर के पॉइंट आपको यह नॉलीज परस्पेक्टिव से रही आर मतलब आपको यह तो पता होना कि तुम्हारा नैशल यह तो पता ही होना चीए तो बैसिक चीजें है अब जो कॉंश्वन साइम्ब्ली हमने बनाई कानि के कंटेक्स्ट में मैं ने अभी तक आपको क्या बताया कानि कंटेक्स में औब जेख्टिर विजूशन दे दिया पंडर नहीं लेकिंद अभी कॉंस्वन बनना स्टार्ट पुड़ी हो अभी कॉंश्वन बनना स्टार्ट नहीं होगा अभी सिर्फ अब इसकी कहानी जो है अब स्टार्ट हुआ है अब अगर आप कहानी में रेगुलर्डी में साथ चल रहे हुँ तो आपको मैंने बताया कि 13 दिसमबर 1946 को अब्जेक्टिव डिजूशन डैट इस इस ओ डॉट आर को एक्सेप्ट किया सबने मिलके 20 जैन्वरी 1947 को कि हाँ बाई इसी के बेसिस पर हम अपना क्या बनाएंगे कॉंश्वन गांगे इस जैन्वरी 1947 से पंद्रह अग्रास 1947 की कहानी हम अलड़ी डिसकस कर चुक है अब यह वो दिन रहा जिस दिन तुम क्या हुए जिस दिन हम आजाद हुए है ठीक है डाट मींज पावर नाउ इट्स आर ओन थैंस वह बात अलाग है कि पार्सिल पावर से हैं कंप्लीट आगे अब एक्ट्वल में जो काम करना स्टार्ट वुगा वह वा 15 अगस्ट 1947 के पाद क्योंकि इसके बाद यहां पर डिफ्रेंट डिफ्रेंट केलिए डिफ्रेंट कमिटी बननी स्टार्ट इस जो सबसे पहले मेटी होगी वह बनेगे लगबग 28 अगस्ट 1947 को जिस कमिटि अब आप समझो मैंने अभी आपको पीछे चोड़ने पहले क्या बदा है कि हम लोगों ने लगवग 60 कंट्रीज के कॉंस्टिशन को देखा तो 60 कंट्रीज हैं और अगर 60 कंट्रीज से कॉंस्टिशन को देखने हैं तो आपको उसके लिए मैंनबावर रायलप सही है कि तो हमने क्या किया हमने कैद का मतलब होता है किसी चीज को बनाना या उश्री करना का एक्षड काम था तुम्हारे सम्विधान को बनाना आप ऐसा समझेए कि माल लीजिए ये मैंने बनाए ट्राफ्टिंग कमेटी ये सेंटर में है ये सारी कमेटी इसके हैड है और जितनी भी कमेटी होंगी वो सब अपने रिपोर्ट किसको देंगी वो सब अपने कटेस्ट में क्या सभी है क्या बूरा है उसके पार्टिंग उसको वह दालबाल के change करते रहें राफटिंग क्मेटी के अंदर टोटल सेंड में बर सैंत ए-स नौ रहे हैं जिसमें से दॉक्ट वी को लभी कर रहे हैं जिसमें से बातिंग पर संटर में करेंगे इसको चेंज करेंगे अपनी कंट्री के उसी के जिक्र यहां पर क्या होगा देखो क्या अंदर जिसके अंदर सबसे पहले जो में कमेटी बनी डॉक्तिंग कमेटी डॉक्टर पीम्राओं कर दॉले के इसकी इसके वीचिन पावर कमेटी कमेटी जो वह अलड़ी वता चुका चला रहा था इनके सब्सक्राश कोण चला रहा था इनके नाम याद रहा इंके नाम याद होने चाहिए मुझा इंके नाम आपको अगिद्य जिए इसमें यह कमेटी इन कमेटी ने काम करना स्टाट एक कोशन और आपके एक्जामने जो बनता है वो यह बनता है कि हमारे समझदान को हमने बॉरू किया है तो उसमें लिखा का 60 जगाओं के साथ अलग लग जगाओं से समझदान को नहीं लिए काउंट करो एक डो तीन चार पाँच छे साथ आट नौ तस हमारा जो सोर्स ऑफ कॉंस्टिशन है वह टूटल जारा जिसमें से दस है कंट्रीज और एक है मेरा गवर्मनट आप इंडिया एक आप देख सकते हैं पेपर में कोशन कहीं बार बन जाता है कि किस जगह से क्या लिया हुआ है आपकी नॉलीज के लिए बता दू कि मैक्सिमम जो चौंस्टिशन हमने बाइब किया वह हमने क्या थिए गौउर मेधा खौफिट्स कंट्री शैंट्रील की वह आपकि स्पीडियों पर है इसे जैसे जया जा जैसे वह जाते जैसे फॉर सब्सक्राइब आपके पास नहीं जितना डिटेल में आपको लेकर जा सकता हूं आपके एक्जाम के पॉइंट आपको यह कितना यूस्फूल अपने लिए बनाना है क्योंकि मुझे पता है इस वेरी यूस्फूल तो यह जो टॉपिक सब्सक्राइब करेंगे लेकिन मैं यह पूरी कहानी रिकाप कराऊंगा और रिकाप कराने के बाद आगे जो कंटेंट हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक पढ़ने वाले प्रेंबल उसी कहानी मैं करूंगा कि कली मैं आपको बताऊंगा कि कब स्टार्ट हुआ था जो कि मैं आज बता जो कब खताम हुआ फिर क्या का नहीं हुई वागर अगर आप सब्सक्राइब होगी और अगर आप सब्सक्राइब है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इस त्रीके से जो क्लासिस है वो आपको इन उसको लग रही है या नहीं लग रही है और बीच बीच में आपके साथ कोशन भी डिसकस्ट आने वाले सेशन जैसे से पटते जाएंगे मैं आपके भी प्रिशानी देखक नहीं आएगी इस बाती गारंटी मेरे बट्ट यू नीड टू बी पेशेंट एंड फोकस्ट बरुसा रखो गवराओं मत बरुसा रखो बरुसा रखो इससे साथ मुझे आगे दीजिए तब तक लिए पपाई टेके जैन अस्ते रहें उस्तात रहे नेक्स सेशन में आपसे मुलाबत बाई बाई